नमस्कार दोस्तों, मैं तालिब लाल किताब Varun Mehta आज फिर आप सबके सामने हाजिर हूँ। दोस्तों, हम सब लोगों का बचपन से आज तक करने वाला एक बड़े ही कॉमन उपाय के बारे में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने आया हूँ, जो है गाय को चारा डालना। गाय को चारा डालने से हमें क्या फ़ायदे मिलते हैं, क्या बेनिफिट्स उसके हैं और किस किस को कैसे कैसे चारा डालना चाहिए, उन सब चीज़ों के रिगार्डिंग ये एक डिटेल्ड वीडियो होगा जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारे यूथ के लिए, हमारी आने वाली जनरेशन के लिए। गाय की सेवा कैसे महत्वपूर्ण सिद्ध हो सकती है, इन सब चीज़ों के लिए इस वीडियो को बहुत ध्यान से सुने ताकि आप सब लोगों को इसके लॉजिक का पता चल सके। दोस्तों, गाय जो है उसमें हमारे तैतीस कोटि देवी देवताओं का वास माना गया है। गाय लाल किताब के अकॉर्डिंगली शुक्र ग्रह को रिप्रेजेंट करती है। गाय जो है उसको जब भी हम लोग चारा डालते हैं, उसकी सेवा करते हैं, तो हमारे बहुत सारे प्लैनेट्स, इवन बृहस्पति, सूर्य, चंद्र, शुक्र, गुरु, राहु, केतु, सारे के सारे प्लैनेट्स बहुत अच्छे तरीके से बैलेंस हो जाते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा उन लोगों को गाय को चारा डालने के लिए बोला जाता है जिन लोगों के बुध और शुक्र कुंडली के अलग-अलग भावों में बैठे होते हैं। लाल किताब के अनुसार बुध और शुक्र ये दोनों ग्रह कुंडली में एक साथ होना बहुत शुभ माना गया है और इनका अलग-अलग घरों में होना जो है वो ठीक नहीं माना गया, क्योंकि वो वर्षफल के अकॉर्डिंगली अलग-अलग भावों में चले जाते हैं। तो जिन लोगों के बुध और शुक्र अलग-अलग घरों में बैठे हुए हैं वो लोग गाय को चारा और पालक, ये दो चीजें जरूर दिया करें। उन लोगों को चाहिए कि कम से कम महीने में एक बार अपने वजन के अनुसार पूरा जितना आपका वजन है बॉडी वेट के बराबर चारा जो है वो गाय को जरूर दें, ताकि आपके बुध और शुक्र एक साथ अच्छे तरीके से बैलेंस्ड वे में चलते रहें और आपके कारोबार में दिक्कतें ना आए। उसके साथ जिन लोगों की कुंडली में सूर्य और शुक्र का कॉम्बिनेशन देखा गया है उन लोगों को गाय की सेवा स्वरूप गाय को चोकर देना बहुत ही ज्यादा शुभ माना गया है। वो लोग कभी-कभार गाय को जो है वो गुड़ दिया करें। और अगर सूर्य शुक्र की युति आपकी मैरिड लाइफ को खराब कर रही है और उसके साथ साथ आपकी पत्नी के स्वास्थ्य में बहुत ज़्यादा खराबियां आ रही हैं और उसको अलग अलग प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो आपको चाहिए कि कभी-कभार गाय को थोड़ी सी क्वांटिटी में, बिल्कुल हल्की मात्रा में काला नमक खाने को दें। उससे गाय को क्या होता है कि जब भी गाय काला नमक थोड़ी सी मात्रा में खाती है तो चारा खाने से उनके मुंह में कुछ प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, तो वो काला नमक खाने से वो सब प्रॉब्लम से गाय को राहत मिलती है, गाय की सेहत भी सुधरती है और आपके जो ग्रह हैं उनका दोष जो है वो कट जाता है। तो ये छोटे-छोटे लॉजिक्स हैं जिससे कि आप गाय की सेवा करके अपने ग्रहों को ठीक कर सकते हैं।
तो इसके अलावा अगर आप और ज़्यादा श्रद्धा भाव रखते हैं गाय के रिगार्डिंग, तो आप जाकर के गाय गौशाला में गाय की सेवा के रिगार्डिंग अलग अलग चीज़ें ज़रूर करते रहा करें, ताकि आप शुक्र ग्रह के मैक्सिमम बेनिफिट्स ले सकें। ऐसी ही और महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।